नमस्कार एक्सलेंसीच बंगलादेश के राश्पती अब्दुल हमिजी प्रजान मंत्री शेख हसेना जी क्रिशी मंत्री डॉक्टर महमत अब्दुर्र रजाग जी मेडम सेख रहाना जी अन्य गणमान्य अतिजिगाण शोनार बंगलादेशेर प्रियो बंदुरा आप सभी का यसने मेरे जीवन के अन्मोल पलों में से एक है मुझे खुशी है कि बंगलादेश की विकास यात्रा के इस अहर्म पड़ाव में आपने मुझे भी शामिल किया आज बंगलादेश का राष्ट्रिय दिवस है तो शाधिनता के पचासवी वर्षगाण भी है इसी साल ही भारत बंगलादेश मैत्री के पचास वर्ष पुरे हो रहे हैं जातिर पिता बॉंग बंदू शेख मुझमर रह्मान की जन्मशतिकाई वर्ष दोनों देशों के सबंदों को और मजबूत कर रहा है एक्सलेंसीज राश्पती अब्दूलहामीज जी प्रदानमंत्री स्थेख हचिना जी और बंगलादेश के नाजरी कोंका मैं आभार प्रगड करता हूं आपने अपने इस गवर्व सालिक्षणों में इस उत्सों में भागिदार बनने के लिए भारत को सप्रेम निमंत्रन दिया मैं सभी भारतियों की तरफ से आप सभी को बंगलादेश के सभी नागरिकों को हार्दिक बढ़ाई देता हूं मैं बंग बंदो शेख मुझूबर रह्मान जी को आदर पूरवक सद्धान देता हूं जिनोंने बंगलादेश और यहां के लोगों के उनके लिए अपना जीवन नियुचावर कर दिया हम भारत बास्यों के लिए गवरों की बात है कि हमें शेख मुझूबर रह्मान जी को गांदी शांती सम्मान देने का अउसर मिला मैं यहां अभी इस कारकम में भब प्रसुदी देने वाले सभी कलाकारों की भी सराना करता हूं बंदुगों मैं आज याद कर रहा हूं बंगलादेश के उन लाखों बेटे बेटियों को जिनों ने अपने देश अपनी भाशा अपनी संस्कृति के लिए अंगीनत अत्याचार से अपना खूंदिया अपनी जिन्दगी दाव पर लगा दी मैं आज याद कर रहा हूं मुक्ति जुद्धों के सुर्वीरों को मैं आज याद कर रहा हूं शहीत दिरेंद्र नाद दत्तों को शिच्छावीत रोफित उतिन एहमत को भाशा शहीत सलाम रोफिक बरकत जब्बार और शाफियोर जी को मैं आज भारतिय सेना के उन्वीर जमानों को भी नमन करता हूँ जो मुक्ति जुद्धों में बंगला देश के भाई बेहरों के साथ खड़े हुए थे जिन्होंने मुक्ति जुद्धों में अपना लहू दिया अपना बनिदान दिया और आजार मंगला देश के सपने को साकार करने ने बहुत बड़ी भूमिका निभाई फिल मार्सल, सैम मानेचा, जनरल अरोरा, जनरल जेकर, लांस नाइक अलवर्ट एका, ग्रूप कैप्टेन जन्ननसी, कैप्टेन मोहन नारेंड राव सामंत, ऐसे अंगिलेट कितने ही वीर हैं, जिनके नित्रुत्व और साहस की कथाएं हमें प्रेवित करती हैं बांगा देश सरकार द्वारा इन वीरों की स्मृति में आशुक्राइं में वार मेमोरियल समर्पित किया गया है मैं इसके लिए आपका अभार रेक्त करता हूँ मुझे खुशी है कि मुक्ति जुद्धों में सामील कई भार के सैनी आज विशेश का रूप से इस कारकम में मेरे साथ उपस्तित भी है बंगलादेश के मेरे भाई और बहनों यहां की लौजवान पीड़ी को मैं एक और बात याद कराना चाहूंगा और वह गर्मों के साथ याद दिलाना चाहूँगा बंगलादेश की आजादी के लिए संगर्ष में उस संगर्ष में सामिल होना मेरे जीवन के भी पहले आंदोनोनों में से एक था मेरी उम्रा बीस बाईस साल रही होगी जब मैंने और मेरे कई साथ को ने बंगलादेश के लोगों की आजादी के लिए सत्यांगर्ष किया था बंगलादेश के आजादी के समर्थन में तब मैंने गिर्पता नहीं भी दी थी और जेल जाने का उसर भी आया था यानि बंगलादेश की आजादी के लिए जितनी तड़ इधर थी उतनी ही तड़ उधर भी थी यहां पाकिस्तकान की सेना ने जो जदन्य अप्राग रहत्याचार किये वो तस्वीरें विच्छित करती थी कई दिन तक सोने नहीं देती थी गोविल दोहंदर जी ये कहां था एक शागोर एक शागोर रोक्तेर बिनिमोए बांगलार शाधिनोंता आंले जहरा आमरा तोमा देर भूल बोना आमरा तोमा देर भूल बोना यानि जिनोंने अपने रत के सागर से बंगला देश को आजाधी देलाई हम उन्हें भूलेंगे नहीं हम उन्हें भूलेंगे नहीं बंदुगों एक निरंकुत सरकार अपने ही नागरीपों का जन सम्हार कर रही थी उनकी भाशा उनकी आवाज उनकी पहचान को कुचल रही थी ऑपरेशन सर्च लाइट की उस कुरूरता को दमन और अत्याचार के बारे में विश्व में उत्री चर्चा नहीं किये जितनी उसकी चर्चा होनी चाहिए बंदू बंदू इन सकते बीच यहां के लोगों और अंभारतियों के लिए आशा की किरन थे बंदू सेख मुझबुर रमान बंदू के होसले ने उनके नित्रुत्व ने यह तैय कर दिया था कि कोई भी ताकत कोई भी ताकत बंगलादेश को गुलाम नहीं रख सकती बंदू ने एलान किया था एबारेर एबारेर शंग्राम आमादेर मुक्तिर शंग्राम एबारेर शंग्राम साजिनोतार शंग्राम इस बार संग्राम मुक्ति के लिए है इस बार संग्राम आजादी के लिए हैं उनके नित्रुत में यहां के सामान ने मानवी पुरुष हो यस्त्री हो किसान नवजवान जिचर कामजा सब एक साथ आकर मुक्ति वाहिनी बन गई और इसलिए आज का यह उसर मुझिन बोर्षे बॉंग बंदू के वीजन उनके आदर्शों उनके सांस को याद करने का भी दीन है यह समय चिरोवित्रोही चिरोवित्रोही को मुक्ति जुद्धों की भावना को फिर से याद करने का समय है बंदूगों बांगला देश के स्वाधिंता थंगराम को भारत के कौने कौने से हर पार्जी से समाज के हर वर्ग से समर्थन प्राप्त था तत्कालिन प्रधान मत्री स्रीमती इद्रा गांदी जी के प्रयास और उनकी महत्वकुल भूमी का सर्व विजित है उसी दोर में 6 दिसम्बर 1971 को अटल भी हरिवाजपाई जी ने कहा था हम न केवल मुक्ति संग्राम में अपने जीवन की आहूती देने वालों के साथ लड़ रहे हैं लिकिन हम इतिहास को एक नई दिशा देने का भी प्रयात कर रहे हैं आज मांगला देश में अपनी आजादी के लिए लड़ने वालों और भारतिये जवानों का रख साथ साथ बह रहा है यह रखता ऐसे समंदों का निर्मार करेगा जो किसी भी दमाव से तूटेंगे नहीं जो किसी भी कुट निती की का शिकार नहीं बढेंगे हमारे पुर्व राश्पती प्रणव मुखर जीजें प्रणवत्या ने कहा था बॉंग बंदू को उन्होंने एक टारलेस स्टेश्मेंट कहा था उन्होंने कहा था कि सेख मुझमिर रह्मान का जीवन धैरिया प्रतिवत्यता और आत्मसंयम का प्रतीख है मौंदूगों ये एक सुकत से योग है कि मंगला देश के आजादी के 50 वर्ष और भारत की आजादी के 75 वर्ष का पढ़ाव एक साथ ही आया है हम दोनों ही देशों के लिए 21 सदी में अगले 25 वर्षों की आत्रा बहुत ही महत्व कुन है हमारी विरासत भी साजी है हमारा विकाद भी साजा है हमारे लक्ष भी साजे है हमारी चुनोतियां भी साजी है हमें याद रखना है कि व्यापार और उद्योग में जहां अमारे लिए एक जैसी संभावनाएं है तो आतंकबाद जैसे समान खत्रे भी है जो सोच और सक्तियां इस प्रकार की अमानविय घट्नाओं को अंजाब देती है वो अब भी सक्रिय है हमें उनसे सावधान भी रहना चाहिए और उनसे मुकामला करने के लिए संगठित भी रहना होगा हम दोनों ही देशों के पास लोग तंत्र की ताकत है आगे बढ़ने का स्पस्त भीजन है भारत और मंगला देश एक साथ बिलकर आगे बढ़े इस पूरे छेत्र के विकात के लिए उतना ही जरूरी है और इसलिए आज भारत और मंगला देश दोनों ही देशों की सरकारें इस समवेदन सिर्था को समझ कर इस दिशा में सार्थक प्रयास कर रही है हमने दिखा दिया है कि आपसी विश्वास और सयोग से हर एक समाधान हो सकता है हमारा लैंड बाउंडरी अगिर्मेंट भी इसी का गवाँ है कोरोना के इस कालखन में भी दोनों देशों के बीच बहतरीन तानमेल रहा है हमने सार कोविट फंड के स्ताप्रा में सयोग किया अपने हिूमन रिसोर्स की ट्रेविंग में सयोग किया भारत को इस बात की बहुत खुशी है कि मेड इंडिया वैक्षिन्स बंगला देश के हमारे बहनों और भाईयों के काम आ रही है कि मुझे आध है वो तस्वीरे जबी साथ 26 जनवरी को भारत के गणतंत्र दीवस पर बांगला देश आम फोर्सिस के कि ट्राइ सर्विस कंटिजन्ट ने शोनो एक टीर शोनो एक टीर मुझे बोरेर थे के इस धून पर दिल्ली में परेड की थे भारत और मंगला देश का भविश सद्धाव भरे आप विश्वा आपसी विश्वात भरे ऐसे ही अंगरित पलों का इंतिजार कर रहा है साथियों भारत बंगला देश के समंदों को मजबूत करने के लिए दोनों ही देशों के यूथ में बहतर कनेक्ट की भी उतना ही आवश्यक है भारत बंगला देश समंदों के पचास वर्ष के अवसर पर मैं बंगला देश के पचास एंट्रप्रिनर्स को भारत आमंत्रित करना चाहूंगा ये भारत आएं हमारे स्टांटरप और इरोवेशन एकोसिस्टिंस से जुड़े वेंचर केपिटालिस से मुलाकात करे हम भी उनसे सिखेंगे उन्हें भी सिखने का आवसर मिलेगा मैं इसके साथ साथ बंगला देश के युवाओं के लिए सुबर्नो जेन्ती स्कॉलर्शिप की गोशना भी कर रहा हूँ साथियों बंग बंदु शेख भुजीबर रह्मान जी ने कहा था बंगला देश इतनके हां से शाधीन राष्ट्रो हिशेवे ठीके ठाकते बंगला के दाविये राखते पारे एमान कोनों शक्ति नाई बंगला देश स्वाधिन होकर रहेगा किसी में इतनी शक्ति नहीं है कि बंगला देश को दबा करके रख सके बंग बंदू का ये उद्गोश बंगलादेश के अस्तित्व का विरोध करने वालों को चेतावनी भी थी और बंगलादेश के सामर्थ पर विश्वाद भी था मुझे खुशी है कि सेख हसिनाजी के नेत्रुत में बंगलादेश दुनिया में अपना दम खम दिखा रहा है जिन लोगों को बंगलादेश के निर्मान पर इतराथ था जिन लोगों को बंगलादेश के अस्तित्व पराशिका थी उन्हें बंगलादेश ने गवलत साबित किया है साथ्यों हमारे साथ काजी नजरों इसलाम और गुर्देव रवेन राठ ठाकुर की समान विरासत की प्रेना गुर्देव ने कहा था काल नाई आमा देर हाथे कारा कारी कोरेताई शबे मिले देरी कारों नहीं शहे को भू यानि हमारे पास गवानिर के लिए समय नहीं है हमारे पास बढ़लाव के लिए आगे बढ़नाई ही होगा अब हम और देर नहीं कर सकते यह बार भारत और मंगला देश दोनों पर समान रुप से लागू होती है अपने करोड़ों लोगों के लिए उनके भविश्य के लिए गरीवी के खिलाप हमारे युद्ध के लिए आतन के खिलाप लड़ाई के लिए हमारे लक्ष एग है इसलिए हमारे प्रयाद भी इसी तरह एक जुट होने चाहिए। मुझे विश्वास है भारत बंगलादेश मिलकर तेज गती से प्रगति करेए। मैं एक बार फिर इस पामन परवपर बंगलादेश के सभी नागरिकों को अनेक अनेक सुबकामनाई देता हूँ और रिदे से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। बंगलादेश मोहत्री चिरोजी भी हो इनी सुबकामनाओं के साथ मैं अपनी बात को समाप्त करता हूँ। जोए बंगला जोए हिन।